हाई गाईज, वेलकम टू वी एनुफन, दे सेट फामिली वी लॉग्स मैं हूँ संतोशी सेट और आज का व्लॉग बहुत ही इंटरस्टिंग और मज़ेदार होने वाला है क्योंकि व्लॉग रिलेटिड है पिक फूजा से जी हाँ, आज का व्लॉग है रिसिपी व्लॉग अगर आप पंजाबी से अगर कभी लंग्श या डिनर पर जाएं तो आपको दो चीज़े खाने को जरूर मिलेंगी एक है दाल मकनी और दूसरी शाही पनीर तो मैंने जैसे आप से कहा था कि मैं बहुत जल्द आपसे अपने शाही पनीर की रेसिपी शेयर करूंगी तो आज का व्लॉग शाही पनीर को डेडिकेटेड है तो चलिए जल्दी से किचिन में चलते और शाही पनीर बनाना सीखते है शाही पनीर बनाने के लिए जो समान चाहिए इंग्रिडेंट्स तेहे वो है इस प्रकार ये मैंने लिया है प्यास एक बड़ा प्यास लिया है अध्रग लसन और हरी मिल्ची टमाटर पिसे हुए ये है मलाई इसको मैंने मिक्सर में अच्छे से पैट लिया है ये है काजू काजू को मैं सोक कर रही हूँ और मैं इसमें डाल रही हूँ ये गरम पानी ताकि जब मैं काजू की पेस्ट बनाऊ तो बहुत अच्छी बने और ये है दही दही के साथ साथ ये मैंने लिया है खड़े मसाले जो है मोटी मिर्ची, काली मिर्ची, लॉंग, छोटी लाइची तो बनती है क्योंकि उससे फ्लेवर आता है और मोटी लाइची तेज पता और ये है स्पेशल मेन इंग्रिजिएंट पनीर चिसके बिना शाही पनीर तो बन ही नहीं सकता गए फ्यू मोमेंस लेटर तो फेंट्ट अभी बस्ट्रकस सब्सक्राइस गर्ण करंगी और डालोंगी जैसे तेल गरम होने लेगए मैं जीरा डालुंगी तब बस तेल गरम होने वाला है तो बैस तेल अब इसमें चोटे लाइची और मोटी लाइची आड़ करेंगे तो फ्लेम को थोड़ी मीडियम पे ही रखेंगे अब इसमें प्याज आड़ करेंगे देलागी तो चलाएँगे की बिलकुल चपकने लग गया है कर आई से तो जब घोन चुका है अब इसमें हम डंकरेंगे त्वियोआ उन्राइची डशी और मे कभी काजू की जो हम गरेवी बनाएंगे उसको प्यास के सात नहीं याइड करेंगे क्योंकि काजू की अच्छे से बहने के बाद ही एड करेंगे तांकि उसका फ्लेवर upload करें रही तो फ्रैंस सब्सक्राइब के देख्या है यह कजू की ग्रेवी बनाई है तो यह जो ग्रेवी मैं इसमें पोर कर दूंगी और इसको पकने के लिए छोड़ दूँगी जूगी ग्रेवी डालने के पाद देखो कितना अच्छा कलर आ गया है और अब मैं देखो गैस बंद कर रही हूं यह देखो मैंने गैस बंद कर दी है क्योंकि मुझे डालनी है दही तो हम अगर गरम गरम प्यास टमाटर में दही दालेंगे तो सारा दही पट जाएगा और सारा फ्लीवर खराब हो जाएगा तो हमेशाद गैस बंद कर दीजिए 10 मिनिट के लिए मसाले को ठंडा होने दीजिए और पिर दही डालिए तो देखिए क्या बढ़िया स्वाद आएगा तो फ्रेंस 10 मिनिट हो गया मेरे हिसाब से जो ग्रेवी है वो ठंडी भी हो गई है अल्मोस्ट और अब मैं इसमें दही एड करूँगी दही मैंने दो बड़े चमच लिये थे और मैं बंद गैस में ही एड कर रही हूं इसको हिलाते जाएंगे जब दही को डालेंगे हिलाते जाएंगे फिर पकने के लिए यह मैंने गैसान कर दी है और दही को मैंने पकने के लिए छोड़ दिया है और दही के बाद हम आट करेंगे मलाई और फिर सारे मसाले डालेंगे नमक वगेरा और उसको बनने के लिए छोड़ देखें दही पकने रख गई है और अब मैं इसमें यह हमारी मलाई आट कर रही यह मैंने फेट के रखी थी क्रीम की फॉर्म में मिक्सर में और जब मलाई डालेंगे तो भी चलाते रहेंगे ताकि वो भी अच्छे से मिक्स हो जाए और बहुत सही प्लेवर आए कलर देखिए कैसे चेंज होता इसका मैंने सारे मसाले इसलिए डाले अब ही त्यूकि हो मैं पर पकने के लिए छोड़ दिए डख के यह अच्छे से पकने लग गया है तेल छूट छूट के आ रहा है यही निशानी है कि सब्जी तयार हो रही है जब तेल छूटने लगे और आप हम इसमें आड़ करेंगे नमा कि दीर डाला मैंने नमा कि कलर देखें कितना अच्छा आ रहा है वाइट कलर में होता है ना आचा कई-कई लोगों को येलो पसंदा तो थोड़ी हल्दी भी डाल दीजिए वैसे शाही पनीर में हल्दी नहीं डालते हैं बट अगर आपको येलो कलर चाहिए तो आप हल्दी भी डाल सकते हैं मेरे घर म में सबजी बन जाती है और मेहमान खुश इस मिक्षर को दो मिनिट के ढख के रखेंगे सिंगास पे और पर पनी राट करेंगे इस दो मिनिट हो गई है अब मैं ये हटाऊंगी और पनी राट कर दी पनी राट कर देंगे और पनी राट करके वापस ढख के रख देंगे बनने के लिए फिर धनिया डालेंगे गार्निश के लिए बन गया शाही पनी 20 मिनिट में प्रेंज मैंने बस इसको ढख के रख दिया है पनी डालके दो मिनिट के लिए क्योंकि पनी बहुत जल्दी गल जाता है टूट जाएंगे सारे पीसिस से दो मिनिट में देंगो स्टीम भी आ रही ह कितने जबरदस तो बस बनी गया है तो गैस दो मिनिट हो गए है अब मैं धकन को खोलूंगे और पनीर को देखूंगी आई वह पच्छा ही बनाओ फ्रेंज भी भी चूत रहे हैं कितना अच्छा पनीर बनाए है हमारा शाही पनीर इस रेड़ी पंजाबी की फिवरिट डिश रेड़ी आज आज खालो तो गाइस हमारा शाही पनीर बनके तयार है देखिए मैंने सर्फ कर दिया है कैसा लग रहा है तो गाइस कैसी लगी आपको मेरी सिंपल सी शाही पनीर की रेसिपी बहुत कम इंग्रिडियंट से बन जाती है बहुत ही टेस्टी होती है तो friends इस बर मैं किसी को टेस्ट नहीं कराने वाली पता है क्यों क्योंकि मुझे पता है मैं अच्छा बनाती है और आपको मुझे बताना है अगर आप मेरी रेसिपी ट्राइ करें तो comment section में जरूर बताएंगी कैसी बनी थी तो मिलते हैं बहुत जल्द आपसे अगले vlog में तब तक के लिए like करे, share करे और subscribe करे